दोस्तों नमस्कार, आप ये देख रहे हैं घर में पूरा सीपेज सीलन आ चुका है। जो इसका छत और वाल का ज्वाइंट है, यहाँ से पूरा पानी टपक रहा है और पूरे घर को ख़राब कर दिया है। ऐसा हर घर की स्थिति है। लगभग घरों में दिक्कत आती है बारिश बारिश के मौसम में, और कई जगह तो बिना बारिश के मौसम में भी छत वगैरह पर थोड़ा सा पानी गिरता है या पूरा सीलन से स्मेल पूरा घर आपका ख़राब होने लगता है, स्मेल आने लगती है, तरह तरह की दिक्कत होने लगती है। जब घर में सीलन होता है, स्मेल आने लगती है, तो आपके स्वास्थ्य पर भी असर पड़ता है और आपकी तबीयत भी ख़राब हो जाती है। कई बार आपको दवा वगैरह लेना पड़ता है। मैंने ये चीज़ देखा हुआ है, लोगों के साथ ऐसा हुआ है। तो इसको वाटर प्रूफिंग कैसे किया जाता है किसी भी घर की, इसको कैसे ठीक किया जाता है, मैं आपको चैनल में बताऊंगा। चैनल पर पहली बार आए हुए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले जो छत होता है वो पुराना पड़ चुका होता है, तो उसको ठीक तरीके से साफ़ किया जाता है। साफ़ करके उसके बाद उस पर टोटल सेवन लेयर की वाटर प्रूफिंग की जाती है। कई बार क्या होता है कि आप खुद से मिस्त्री बन जाते हैं, केमिकल वगैरह बाज़ार से लेकर आते हैं और काम करते हैं, वो चलता नहीं, सक्सेस नहीं होता है। बार बार ट्रीटमेंट करते हैं, कई तरह के ट्रीटमेंट करते हैं। यहाँ तक कि मैं देखा हूँ लोग उस पर जो है तारकोल डाल देते हैं। तारकोल डालना सबसे बड़ा बेवकूफ़ी है। अगर एक बार तारकोल छत पर डाल दिया तो यकीन मानिए आप बहुत ज़्यादा परेशान हो जाएंगे, क्योंकि वो क्रैक होगा, फिर सीलन सीपेज रुकेगा नहीं, तो उसको निकालना पड़ेगा। My dear friends, उसको निकालने में इतना ज़्यादा मकसद करना पड़ता है कि आप सोच नहीं सकते, निकलता तक नहीं है वो। तो जब भी आप काम कराइए प्रॉपर आप उस पर वाटर प्रूफिंग का काम कराइए सेवन लेयर पे। यहाँ पर जो है आप देख रहे हैं फाइनल कोटिंग हो गई है। यहाँ पर liquid membrane, fibre mesh, liquid rubber का काम किया गया है। कंपनी के साथ में आज के डेट में बहुत लोग जुड़ रहे हैं। कंपनी का इतना रेपुटेशन अच्छा है, काम करने का तरीके इतने अच्छे हैं, जो एम्प्लॉय हैं उनका बात करने का तरीका, व्यवहार इतना कुशल है, काम करने का तरीका अच्छा है कि लोग जुड़ते चले जा रहे हैं। और एक बार वाटर प्रूफिंग जिस घर में हमारी टीम कर देती है, वहाँ पर दोबारा आपको वाटर प्रूफिंग कराने की ज़रूरत नहीं पड़ती है और वो फेल भी नहीं होता है। कई जगह पूरे delhi में काम चल रहा है, india के कई सारे स्टेट में काम चल रहा है। delhi हो गया, हिमाचल हो गया, राजस्थान, पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, एमपी, गुजरात, बहुत सारे स्टेट में कंपनी का काम चल रहा है। कहीं ना कहीं कंपनी का रेपुटेशन अच्छा है, काम करने का तरीका भी अच्छा है। तो मैं इसका प्रोसेस बता दूं कि कैसे काम होता है। जैसे india के अंदर में टोटल तीन से चार टाइप्स की वाटर प्रूफिंग की जाती है। जो सबसे ज़्यादा किए जाने वाला वाटर प्रूफिंग है वो है लिक्विड मेम्ब्रेन। इसलिए इसलिए इसको सबसे ज़्यादा किया जाता है क्योंकि यह हर जगह हो जाता है। ये किसी भी बिल्डिंग में कर सकते हैं, नया कंस्ट्रक्शन हो या पुराना हो, या आपकी छत पर क्रैक आ चुका है, या जो है अभी नया नया बना है, सीपेज की समस्या, तो भी वहाँ पे किया जाता है। और इस लिक्विड मेम्ब्रेन को करने का ये फ़ायदा है कि इसको करने के बाद आप चाहें तो इसको ऊपर कंस्ट्रक्शन भी कर सकते हैं, टाइल्स भी लगा सकते हैं, कोई पत्थर भी, वगैरह प्लास्टर कर सकते हैं। किचन बाथरूम में भी ये काम हो सकता है। किचन बाथरूम में ही में जो है लिक्विड मेम्ब्रेन का ही किया जाता है, इसके अलावा कोई भी वाटर प्रूफिंग वहाँ पे नहीं किया जाता है। तो सबसे पहले छत को क्लीन कर लिया जाता है। क्लीन करने के बाद जो है पेस्ट लगता है। मैं आपको वीडियो में दिखाया हूँ पेस्ट कैसे लगता है। मेरे चैनल पर विजिट करेंगे तो बहुत सारा वहाँ प्रोसेस आप देख लेंगे, ट्रीटमेंट देख लेंगे कैसे वर्क किया जा रहा है। जो छत और ये लिंटर होता है इसका ज्वाइंट पर गोला बनाया जाता है। गोला का ये फ़ायदा होता है कि कभी भी ज्वाइंट से कई बार क्या होता है कि सीपेज आने लगता है, छत से नहीं आता है, ज्वाइंट से आता है। तो गोला बना के उसको वाटरप्रूफ करके ठीक से उसको सील कर दिया जाता है। उसके बाद पॉलीमर लिक्विड रबर की कोटिंग की जाती है। पॉलीमर की कोटिंग तीन से चार होती है, सीमेंटेशन ट्रीटमेंट बोलते हैं। उसके बाद लिक्विड रबर की कोटिंग की जाती है जिसमें फाइबर मेश लगाया जाता है। तो टोटल जो है सेवन लेयर का काम किया जाता है। यहाँ पे वर्क फाइनल हो चुका है और छोड़ दिया गया है सूखने के लिए। हर एक ट्रीटमेंट को छोड़ना पड़ता है धूप में सूखने के लिए, क्योंकि ये जब सूख जाएगा तो बेहतरीन होगा और इसका रिजल्ट भी काफ़ी अच्छा होता है। कई लोग कई बार क्या करते हैं लोग कि अपने से करते हैं और उनको मालूम नहीं होता है, वो सोचते हैं ऐसे मिक्स करके हो जाएगा, लेकिन कहीं ना कहीं वो फेल हो जाता है और ज़्यादा दिन तक चल नहीं पाता है। तो जब भी आप वाटर प्रूफिंग का काम कराएं, एक स्पेशलिस्ट वर्कर या जो उसका कुशल कारीगर होता है उससे ही कराएं। खुद से मिस्त्री बनेंगे तो पैसा भी नुकसान होगा और ज़्यादा दिन तक चल नहीं पाएगा। कंपनियां बहुत सारी हैं india के अंदर में, छोटी कंपनी बड़ी कंपनी, हर कंपनी अपने केमिकल का प्रचार करती है और उस पर प्रोसीडर लिखी होती है। लेकिन हम लोग काम करते हैं, मुझे मालूम है कि इसका कोई खास एक प्रोसीडर नहीं है, ये उसी को मालूम होता है जो काम करता है। काम करते करते इसको चीज़ को एक्सपीरियंस हो जाता है कि किस छत पे किस उसका सिचुएशन क्या है, कंडीशन क्या है, उसके कंडीशन के हिसाब से कैसा उस पर मटेरियल देना है। अगर ऐसा वो ठीक बैठ जाता है तो वही वाटरप्रूफिंग ज़्यादा दिन तक चलता है। जो कंपनी के सर्विस है पूरी delhi और india में अवेलेबल है। डिस्क्रिप्शन में नंबर दे दूंगा, उस पर कॉल करके अधिक जानकारी ले सकते हैं और चाहे तो अपने घर के भी वाटरप्रूफिंग करा सकते हैं। इस ये जो वाटरप्रूफिंग इसका सेल्फ लाइफ मैं बता दूं कि कंपनी की तरफ से पाँच साल की इसकी वारंटी होती है और पच्चीस साल के ऊपर ये इसका सेल्फ लाइफ होता है।